तो आज के इस lecture को मैं स्टार्ट करने से पहले कुछ पॉइंट्स डिक्लेयर कर देता हूं जिनको आपको अंडरस्टैंड करना जरूरी है, जो कि इस lecture को कवर अप करने वाले हैं। सबसे पहले हम सर्वर पर नोड जेएस का सेटअप करेंगे, एक एप्लीकेशन क्रिएट करेंगे और वो एप्लीकेशन कहाँ पर क्रिएट हुई है, कैसे कैसे आप फोल्डर स्ट्रक्चर को फाइंड आउट कर सकते हो और कैसे आप वहां पर पैकेज इंस्टॉल करोगे, ठीक है। लाइक आप npm इंस्टॉल करते हो ना, लाइक समथिंग आपके जो पैकेजेस होते हैं वो आप कैसे इंस्टॉल करोगे यूजिंग कमांड्स, ठीक है। तो ये सब कुछ डिक्लेयर्ड होने वाला है इस lecture में, मतलब डिफाइन कर दूंगा सारा का सारा। तो सबसे पहले आप आ जाइए अपने cpanel के पास, ठीक है, जो कि मेरा यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा। तो मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ नोड जेएस का जो मेरा सेटअप होता है, देख सकते हो यहाँ पर सो setupnodejs app आ रहा है, ठीक है। मैं सबसे पहले इसके अंदर जाऊंगा, यहाँ पर अभी कोई मेरी एप्लीकेशन क्रिएटेड नहीं है सर्वर पर, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, आपको दिखाई दे रहा है एक क्रिएट एप्लीकेशन का आपके पास ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले आप इस पर क्लिक करोगे डायरेक्ट। क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं आपको कुछ पॉइंट्स डिक्लेयर कर देता हूं जो कि काफी इंपॉर्टेंट होते हैं। अब देखिए, मान के चलिए आपके नोड प्रोजेक्ट में आपका कौन सा वर्जन है नोड जेएस का, ठीक है, वो आप यहाँ पर चूज कर सकते हो, ठीक है। लाइक मैं ये यहाँ से रिकमेंडेड कर रहा है, मैं इसको यूज कर सकता हूँ। अगर आप अपने प्रोजेक्ट में देखोगे तो वहां से जाकर के चेक कर सकते हो और वहां पर आप सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। अब आपकी एप्लीकेशन कैसे रहने वाली है, डेवलपमेंट पर चेक करने वाले हो या प्रोडक्शन में रखने वाले हो, तो आप वो कर सकते हो। मैं फिलहाल में डेवलपमेंट करूंगा क्योंकि मेरी एप्लीकेशन जो होगी पहले डेवलपमेंट मोड पर चलेगी, फिर मैं बाद में उसे प्रोडक्शन में चेंज कर सकता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर ये कंफ्यूजन होती है लोगों की, एप्लीकेशन रूट में आपको करना क्या होता है। यहाँ पर बेसिकली आपका जो फोल्डर होता है, लाइक मान के चलिए आपकी कोई एप्लीकेशन है और आपका एक फोल्डर होता है ना, लाइक समथिंग, लाइक मैंने यहाँ पर एक लोकली एक प्रोजेक्ट ओपन करके रखा है जिसका नाम है रिएक्ट असाइन बैकएंड, देख सकते हो इसका फोल्डर है, उसके अंदर मेरी ये प्रोजेक्ट डला हुआ है, ठीक है। तो लाइक मैं यहाँ पर कुछ ऐसा ही अपना फोल्डर नेम दूंगा, लाइक मैंने दे लिया फर्स्ट नोड ऐप, ठीक है, फर्स्ट नोड ऐप मैंने यहाँ पर ये एप्लीकेशन का नेम दिया है, ठीक है, मतलब इसके अंदर मेरी एप्लीकेशन होने वाली है। अभी यहाँ पर क्या बोलता है कि आपका जो भी डोमेन होगा वो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है, मेरे पास एक ही है, तो यहाँ पर आप स्लैश लगा करके जो आपका यूआरएल रखना चाहते हो वो आप यहाँ पर रख सकते हो। लाइक मैं चाहता हूँ कि मेरा हो यहाँ पर जो यूआरएल हो वो sandeepcoder.com slash first node या फर्स्ट ऐप बोल सकते हो, फर्स्ट ऐप करके आएगा, ठीक है। एंड then यहाँ पर आपको एप्लीकेशन स्टार्टअप फाइल में आपको करना क्या होता है, यहाँ पर देखिए लाइक मैं अपनी बात करूं जब मैं कोड करता हूं, ठीक है, तो यहाँ पर मैं अपने कोड के साथ ही दिखा रहा हूँ जो मेरा लोकली डला हुआ है। इंडेक्स डॉट जेएस फाइल होती है, ठीक है, यहाँ पर मैंने इंडेक्स डॉट जेएस फाइल जो कि आपकी रूट फाइल होती है जिससे आपकी एप्लीकेशन का फ्लो चल रहा होता है, ठीक है। यहाँ पर आप पोर्टिंग वगैरह करते हो, सेटअप करते हो। अब क्या होता है, बहुत से लोग क्या करते हैं, अपनी इंडेक्स डॉट जेएस नहीं क्रिएट करते, ऐप डॉट जेएस क्रिएट करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर, यहाँ पर ये जो सर्वर होता है cpanel का, ये क्या करता है, अगर आप यहाँ पर पास नहीं करते हो तो ये ऐप डॉट जी को बाय डिफ़ॉल्ट रखता है, ठीक है। अगर आप अपनी कस्टम फ़ाइल रखना चाहते हो, लाइक मेरी जो है इंडेक्स डॉट जी है, मैं हमेशा इंडेक्स डॉट जी ही रखता हूँ, तो मैं क्या करूंगा यहाँ पर अपनी इंडेक्स डॉट जी अपनी फ़ाइल का नेम बता दूंगा, ठीक है। अब ये बताने के बाद मैं क्या करूंगा, सिंपल क्रिएट पर क्लिक कर दूंगा। अब इससे क्या होगा, मेरी एक एप्लीकेशन क्रिएट हो जाएगी और वो कहाँ क्रिएट होगी वो भी मैं आपको बताऊंगा। देख सकते हो नोड जेएस एप्लीकेशन क्रिएटेड हो चुकी है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आपके पास ऑप्शन होता है, या तो आप इसे डिस्ट्रॉय कर सकते हो जो भी आपकी एप्लीकेशन अभी क्रिएट की है, और ये बेसिकली सेविंग के लिए ऑप्शन होते हैं। अगर आप इसे एडिट करना चाहते हो एडिट भी कर सकते हो। ये आपका यूआरएल है। लाइक मैं अगर इसे यहाँ से कॉपी करके और यहाँ पर पेस्ट करता हूँ, ठीक है, लाइक फर्स्ट ऐप, ठीक है, हिट किया मैंने। यहाँ पर मेरी एप्लीकेशन देख पा रहे हो गाइस, it works. Node JS आपका जो वर्जन था वो आपका यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर ये आपको मैसेज कहाँ से शो हुआ, ये कहाँ पर क्रिएट हुई है, वो मैं आपको डीपली बताने वाला हूँ, अभी टेंशन ना लें। आप चाहो तो यहाँ से डिस्ट्रॉय भी कर सकते हो, मतलब इस प्रोजेक्ट को जो है डिलीट कर सकते हो। अब यहाँ पर बात आ जाती है कि ये वाली जो आपको दिखाई दे रही है कमांड, ठीक है, ये बेसिकली क्या है, अगर आपके पास पुट्टी है, लाइक अभी आप मान के चलिए जब आप यहाँ पर बी एस कोड में जब वर्क करते हो तो यहाँ पर टर्मिनल होता है, तो हम क्या करते हैं यहाँ पर एस एस एच से कनेक्टिविटी करते हैं वाया पुट्टी, ठीक है। मैं यहाँ पर पुट्टी अपने पर इंस्टॉल करके बैठा हूँ, मतलब मैं यूज ही करता हूँ, लाइक लारावेल प्रोजेक्ट्स में हुआ, काफी ज्यादातर मेरे को लारावेल में जरूरत पड़ती है, नोड में भी जरूरत पड़ती है, ठीक है। तो इसलिए मेरे को यहाँ पर पुट्टी मेरे पास है, ये रही मेरी पुट्टी, दिखा देता हूँ। अगर आपके पास नहीं है तो डाउनलोड कर लीजिए, ज्यादा टाइम नहीं लगता इसको डाउनलोड करने में, ठीक है। और ये मेरे कुछ प्रोजेक्ट्स हैं जो कि इसमें ऑलरेडी सेव्ड हैं, ठीक है। ये आपकी पुट्टी होगी, ठीक है। तो मैं बात कर रहा था यहाँ पर ये जो कमांड है ये बेसिकली क्या करेगी, आपके एक्टिवेट कर देगी आपके वहां पर जा करके, मतलब वहां पर आप चले जाओगे जहां पर आपका प्रोजेक्ट है। अगर आपको फिर भी फाइंड आउट करना है, फिर भी फाइंड आउट करना है, पर अगर देखिए मेरी बात एक समझ लीजिए, अगर आप पहली बार अगर अपने सर्वर पर नोड जेएस का सेटअप कर रहे हो तो ये कमांड को चलाना इंपॉर्टेंट है। अगर लाइक यहाँ से मैं क्या करूंगा, सिंपल इस पर कॉपी करूंगा, मतलब इसे क्लिक करूंगा, ठीक है, और ऑटोमेटिकली कॉपी कर देगा। मैं अपने पुट्टी पर जाऊंगा और मैं जो है अपना सर्वर कनेक्ट करता हूं, जो मेरा sandeepcoder.com है, ये देख सकते हो मेरी ये साइट है यहाँ पर। और यहाँ से मेरे को जो है लॉगिन एंड पासवर्ड मांगेगा, तो मैं थोड़ा वीडियो को पॉज करके लॉगिन करके तब मैं वीडियो को अगेन रिज्यूम करता हूँ, ठीक है। ठीक है, तो पॉज कर देते हैं। तो गाइज मैंने यहाँ पर जो है अपनी पुट्टी लॉगिन कर लिया, मतलब अपने सर्वर से कनेक्ट हो चुका हूँ। अगर मैं यहाँ पर एलएस करके देखूंगा तो गाइज ये तो मेरा प्रोजेक्ट है ही ऑलरेडी, पर मैंने जैसा कि आपको बताया था कि मेरे को यहाँ पर इसको कॉपी करना है और ये यहाँ पर मेरे को पेस्ट कर देना है। फर्स्ट बार अगर आप अपने सर्वर पर कर रहे हो तो ये जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। अगर नहीं तब भी आपको ये यूज करना है, ठीक है। अगर आप इसको यूज करना चाहते हो तो करना है, आपको हमेशा यूज करना है अगर आपको कमेंट्स वगैरह कमांड्स वगैरह आपको फॉलो करनी है, ठीक है। तो अब अगर मैं इसके अंदर एलएस करता हूं तो यहाँ पर देख सकते हो मेरी एक इंडेक्स डॉट जी एस है, पब्लिक है, और एक ये लॉग फाइल है, एक टेम्पररी फोल्डर है, ठीक है, पब्लिक फोल्डर है बेसिकली वो, ठीक है।
तो ये आपने किया, ये आपको करनी ही करनी है एक बार फर्स्ट टाइम जब आप अपना प्रोजेक्ट मतलब सर्वर पर आपने first time node JS server पर सेटअप कर रहे हो तो ये जरूरी है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर इसके बारे में मैं और डीपली बात करूंगा थोड़ा आगे। अब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ से आप अपनी एप्लीकेशन को स्टॉप कर सकते हो। लाइक मैं यहाँ से स्टॉप करता हूँ तो यहाँ से देखना अब ये रन करना बंद कर देगी, देख सकते हो रन करना बंद कर चुकी है। अगर मैं यहाँ से स्टार्ट करूंगा तो यहाँ से ये जो है स्टार्ट हो चुकी है अभी एप्लीकेशन, ठीक है। अभी एप्लीकेशन स्टार्ट नहीं हुई है क्या? हाँ हो चुकी है, ठीक है। एंड then यहाँ से आप अपना सर्वर रीस्टार्ट कर सकते हो, जैसे आप करते हो ना locally node npm node index dot JS या नोड मोन इंडेक्स डॉट जेएस, तो आप उस तरीके से यहाँ से रीस्टार्ट क्लिक करके वो आप कर सकते हो, ठीक है। तो ये तो मैंने बता दिया कि आप इंटरफेसेस से कैसे इंटरेक्ट करके आप कर सकते हो। अभी देखिए मैं फोल्डर स्ट्रक्चर पर लेकर के जाने वाला हूँ। मैं थोड़ा इधर मतलब इसको रिफ्रेश करता हूँ। यहाँ पर देखिएगा आपको दो फोल्डर्स आपको मिलेंगे। फर्स्ट वन इज आपका यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एक node node V E N V, ठीक है। इसके अंदर अगर आप जाओगे तो यहाँ पर आपको फर्स्ट नोड ऐप के जो रिलेशन से जो भी आपको मिलते हैं, इससे तो आपका कोई मतलब नहीं होता, ठीक है। आप इसके अंदर भी मत जाइए, इसमें आपका काम ही नहीं करना, ठीक है। बेसिकली हाँ ये करता है कि आपके फर्स्ट टाइम जब आप करोगे तो ये आपको यहाँ पर ला करके दे देगा ये फोल्डर, ठीक है। अब मैं बात कर रहा था जो हमने यहाँ पर एप्लीकेशन ये क्रिएट की थी उसका फोल्डर कहाँ पर है, तो आप रूट पर जाइए, पब्लिक अंडरस्कोर एचटीएमएल के अंदर मत जाइए अभी। यहाँ पर देख सकते हो फर्स्ट नोड ऐप नाम की आपको फोल्डर दिखाई दे रहा है जो कि अभी हमने क्रिएट किया है। अगर मैं इसके अंदर जाऊंगा तो अब आपको इंडेक्स डॉट जेएस नाम की फाइल दिखाई दे रही है, टेम्प नाम का फोल्डर है आपका, यहाँ पर पब्लिक का भी फोल्डर है, ठीक है। ये बाय डिफॉल्ट आपको ये फीचर्स मतलब ये चीजें आपको दे देता है। अब मान के चलिए आपका जो प्रोजेक्ट है वो आप यहाँ पर अपलोड करोगे और कुछ सेटिंग्स वगैरह आपको करनी होंगी, ठीक है, जो भी आप करना चाहोगे। पर यहाँ पर अभी काम खत्म नहीं हुआ है। जब आप यहाँ पर इंस्टॉल कर देते हो अपनी एप्लीकेशन, मतलब क्रिएट कर लेते हो, तो गाइस यहाँ पर मैं इसको एसएसएच को थोड़ा रिफ्रेश करता रहता हूँ वरना ये बंद हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर एलएस कर पा रहा हूँ, ठीक है, प्रॉपर है। अब यहाँ पर मेरे को आपको पता है कि अगर मैं लोकली जब वर्क करता हूँ तो मेरे पास एक होती है पैकेज डॉट जेसन फाइल। तो यहाँ पर अगर आपने एप्लीकेशन क्रिएट की होगी, यहाँ पर भी आपको बता देता है कि अगर आपको रन करना है npm install तो आपको यहाँ पर इसको कॉन्फ़िगरेशन देनी होगी, लाइक पैकेज डॉट जेसन आपको फाइल यहाँ पर क्रिएट करनी होगी यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर इंडेक्स डॉट जेसन जेएस आपको दिखाई दे रही है ना, इसी फोल्डर के अंदर आप एक फाइल क्रिएट कर लो and then file name is package dot JSON, ठीक है। ये हमेशा करना है क्योंकि इसी के बेस पर आपका यहाँ पर आगे वर्किंग होगा। और इस पैकेज डॉट जेसन के अंदर आप क्या करोगे बेसिकली मैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर जब हम npm init करते हैं तो ये हमारी क्रिएट होती है, ठीक है। इसके अंदर कुछ डिपेंडेंसीज यहाँ पर आप दिखाई दे रहे हो, पैकेजेस इंस्टॉल हैं। मैं क्या करता हूँ इस कोड को जो है कॉपी कर लेता हूँ। मैं क्या करता हूँ यहाँ हाँ पूरा कॉपी कर लेता हूँ फिलहाल में, ठीक है।
पर यहाँ पर पूरा कॉपी कर दूंगा और जब मैं npm इंस्टॉल करूंगा तो गाइस ये सारी की सारी डिपेंडेंसीज मतलब पैकेजेस जो हैं इनको इंस्टॉल कर देगा। पर मैं क्या करता हूँ, इनको अभी हटा देता हूँ, मेरे को नीड ही नहीं है इनकी, ठीक है। तो मैंने यहाँ से इसको हटा करके सेव कर दिया, सिंपल मैंने सेव कर दिया है और ये मैंने फाइल सेव कर दी है, ये मेरी पैकेज डॉट जेसन यहाँ पर क्रिएटेड हो चुकी है। तो अब मैं यहाँ पर इसको रिफ्रेश करूंगा तो ये देखना रन npm इंस्टॉल पर अभी डिसेबल्ड है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर रिफ्रेश करता हूँ अपना पेज तो गाइस यहाँ पर अब आपको run npm इंस्टॉल कमांड आप चला सकते हो इजिली, ठीक है। मतलब कोई भी कमांड आप चला सकते हो। देख सकते हो यहाँ पर आ रहा है run npm इंस्टॉल। अगर मैं यहाँ से रन करूंगा ना तो यहाँ पर क्या है, एक आपने देखा होगा नोड मॉड्यूल नाम का एक फोल्डर होता है जो कि आपने लोकली भी देखा होगा, ये होता है, ठीक है। अगर आप इसको यहाँ से run npm इंस्टॉल करते हो तो भी ये यहाँ पर क्रिएट कर देगा। आप अगर आप चाहते हो कि आप कमांड के द्वारा करना चाहते हो तो आप कमांड के द्वारा भी कर सकते हो। लाइक इस तरीके से करोगे, लाइक मैं यहाँ पर आता हूँ, ये देख पा रहे हो सिंपल। सबसे पहले आप या तो इसको कॉपी करके चले जाइए अपने डायरेक्टरी के अंदर, या आप सीडी कर करके चले जाइए। मैं डायरेक्ट ऐसे मैं हूँ ऑलरेडी, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर npm इंस्टॉल कमांड लिख दूंगा, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हो मेरा यहाँ पर बोला up to dated and then one package something जो था। अब मैं यहाँ पर रीलोड करता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हो गाइस नोड मॉड्यूल्स नाम का आपका फोल्डर क्रिएट हो चुका है। मतलब आपके जो भी पैकेजेस आप यहाँ पर इंस्टॉल करना चाहोगे अब आप कर सकते हो इजिली, ठीक है। लाइक यहाँ पर आप इंस्टॉल करना चाहते हो npm इंस्टॉल एक्सप्रेस, ठीक है। तो सिंपल है, एक्सप्रेस का npm इंस्टॉल एक्सप्रेस किया, यहाँ पर ये एक्सप्रेस को इंस्टॉल कर देगा जो कि नोड मॉड्यूल के अंदर आ जाएगा और पैकेज डॉट जेसन के अंदर आपकी उसकी एंट्री चली जाएगी। देख लेते हैं एक बार, हम चेक कर लेते हैं क्या होता है। देख सकते हो गाइस यहाँ पर एक्सप्रेस आ चुका है, मतलब परफेक्ट वर्किंग कर रहा है और आपकी जो एप्लीकेशन है वो भी अभी परफेक्ट वर्किंग कर रही है। और एक चीज मैं आपको बता देता हूँ कि बाय द वे मान के चलिए आपने इस इंडेक्स डॉट जेएस का नाम रीनेम कर दिया, या मान के चलिए आप अपने प्रोजेक्ट में कुछ चेंजेस कर रहे हो, राउट क्रिएट किया, कंट्रोलर क्रिएट किया, मॉडल क्रिएट किया, तो वो चेंजेस आपके कैसे रिफ्लेक्ट होंगे रिफ्लेक्ट होंगे। देखिए लाइक मैंने इसका नाम कर दिया संदीप डॉट जेएस। अब आपको पता है कि सर्वर मेरा रन नहीं हो, मतलब मेरी जो साइट है वो रन नहीं होनी चाहिए, पर ये रन हो रही है। तो यहाँ पर क्या है, हमें सर्वर रीस्टार्ट करना होता है जब भी हमें कोई चेंजेस करना होता है। लाइक या तो आप यहाँ से बटन पर क्लिक करो रीस्टार्ट, तब यहाँ पर रीस्टार्ट हो जाएगा, या आप यहाँ से भी क्लियर स्क्रीन यहाँ से भी आप कर सकते हो, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर आपको करना क्या होता है, लाइक यहाँ से आप रीस्टार्ट कर सकते हो डायरेक्ट। तो देखिएगा अभी यहाँ पर देखिए एरर देने को मिल जाएगा 503, मतलब ऐप मिली नहीं, मैं उससे इंडेक्स फाइल मिली नहीं है, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इसको इंडेक्स डॉट जेएस कर देते हैं, तो इंडेक्स डॉट जेएस कर देंगे एंड then यहाँ से आप इंडेक्स डॉट जेएस करके यहाँ से अगर आप अगर अगेन करोगे तो यहाँ पर आपकी चल चुकी है, ठीक है। मतलब परफेक्ट वर्किंग आपका कर रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको पता चला कि यहाँ पर आप सर्वर रिस्टार्ट वगैरह कैसे कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर मैं एक चीज और आपको बता देता हूँ कि आप पब्लिक अंडरस्कोर एचटीएमएल के अंदर जाओगे तब भी यहाँ पर आपको एक फोल्डर देखने को मिल जाएगा जो कि नेम होगा आपका, लाइक मैं पब्लिक अंडरस्कोर एचटीएमएल के अंदर जाता हूँ, सेम नेम से फोल्डर होता है और जिसमें आपकी एच टी एक्सेस फाइल होती है, like first app I think यही था हमारा शायद, आई थिंक मैं सोचता हूँ फर्स्ट नोड ऐप था यहाँ पर, आई थिंक नहीं है, चलो कोई बात नहीं है, यहाँ पर होनी तो चाहिए, हाँ पर चलो नहीं है तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, पर होती तो है। हाँ ये बेसिकली फर्स्ट ऐप, हाँ सॉरी गाइस मैं बताना भूल गया था कि हमने यहाँ पर फर्स्ट ऐप भी रखा था, ठीक है। तो फर्स्ट ऐप नाम का यहाँ पर फोल्डर आ चुका है। फर्स्ट नोड ऐप आपका वो था जो कि आपकी साइट में वर्किंग चल रहा है, यहाँ पर जो आप काम करोगे। पर यहाँ पर जो आपने राउटिंग, हाँ सॉरी मैं बताना भूल गया था, राउटिंग में जो आपने एच टी एक्सेस का जो यूज करना है वो बेसिकली इसका होता है, ठीक है। जो हमने लास्ट में फर्स्ट ऐप पास किया था ना राउटिंग के लिए, मतलब ये हमारा यू आर एल रहेगा। राउटिंग क्यों मैं बोलूं, यू आर एल जो हमने रखा था उसका एच टी एक्सेस फाइल इसी के अंदर होती है जिसके अंदर आपकी इंफॉर्मेशन होगी, ठीक है। तो आपको जो वर्किंग करनी है वो आप इसके अंदर करोगे, जो भी आपका प्रोजेक्ट है वो यहाँ पर अपलोड करो, यहाँ पर आपका डायरेक्ट अचीव हो पाएगा, किसी भी यूजर्स को मतलब एक्सेसिबल होगा। एंड then यहाँ पर बाकी सब तो सेटअप हो चुका है, अगर आप इसे डिलीट करना चाहो तो डिलीट कर सकते हो या आप इसे एडिट भी कर सकते हो इस एप्लीकेशन को, ठीक है। तो देखिए मैं एक अपना एक प्रोजेक्ट है ब्लॉग मैनेजमेंट सिस्टम जो कि मैं नेक्स्ट lecture में अपलोड करूंगा, same as it is create करके एप्लीकेशन, और फिर मैं उसे होस्ट करूंगा, ठीक है। I hope आप अपने तरीके से ट्राई कर सकते हो। मिलते हैं हम नेक्स्ट lecture में। सो गाइस थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट lecture में।